Hello everyone, welcome back to back my YouTube channel. आज हम बताने वाले हैं आपको जो हम नॉर्मल गला बनाते हैं उसके नीचे अगर हम दिल यानी कि हार्ट का डिज़ाइन बनाएँ तो कैसे बनाएँ। तो यहाँ पे अभी हमने ये जो नेक बना रहे हैं हम आ, सिंपल सूट का है, बैक नेट है और नेक है और इसमें जो ना हमने ये रखा है साढ़े चार इंच लंबाई इसकी। तो हमें ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है क्योंकि हमें नीचे इसके हार्ट बनाना है। तो फिर जैसे जैसे मैंने पहले वीडियो में बताया आपको कि हाँ पहले हम नॉर्मल गला किस तरह से बनाते हैं, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे हमें इस तरह से ही पहले जो अपना राउंड में गला काटना है जो हम टेट्रोन से काटते हैं और उसको कपड़े पे रख के और इस तरह से उसके बराबर में सिलाई लगा के, मतलब कि जो कपड़ा है उसको फोल्ड करके और सिलाई लगा दें। डबल करके बीच से कट लगा लेंगे जिससे कि हमें पता चल जाए कि हमें यहाँ पे ही हमारा इसका बीच है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे कुर्ता है यानी कि जो हमारा कपड़ा है जिसमें हमें गला बनाना है उसका हम वो वाला हिस्सा लेंगे जिसमें हमें गला बनाना है। तो हमें ये बनाना है बैक साइड पे, तो ये हमने ले लिया है। इसके ऊपर हम इसको रखेंगे। दोनों पे हमने कट लगा लिए थे जिससे कि हमारा जो पता चल जाएगी हमें बीचों बीच ये रखना है। पहले हम बीच में सिलाई मार लेंगे। कपड़ा ये जो जो नेक है हमारा, जो गला है, इसको रोकने के लिए। तो इस तरह सिलाई लगाने के बाद फिर हम राउंड में इसके चारों तरफ सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई जो लगानी है हमें बिल्कुल जस्ट जो हमारी टैटोन है, बुकरम है, जो भी आप जिससे बना रहे हैं उसके बराबर में लगानी है। तो यहाँ पे मैं जो बता रही हूँ आपको, मैंने ये चिपकाया नहीं था गला, बिना चिपकाए बनाया है, यानी कि प्रेसिंग मैंने इस पर नहीं की। जो मेरी टैट्रोन थी मैंने ऐसे ही बना के आपको बताया है। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। अब हमें करीबन जो एक पैर की मशीन की एक पैर की जो निशान सिलाई होती है उसको छोड़ के हमें कट लगाना है, जिससे कि हमारी जो सिलाई है ना वो ना कटे। और यहाँ पे हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं सिलाई के पास तक, सिलाई नहीं कटनी चाहिए, इस तरह से लगाने हैं। अब हम इसको फोल्ड कर लेंगे, जो हमारा नेक है राउंड में वो बनकर हमारा आ जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, जो हमें हार्ट बनाना है वो हमें किस तरह से बनाना है। इसके नीचे हम सीधा वाला हार्ट बनाएंगे। कभी तो हम उल्टा ही बना देते हैं क्योंकि हमारी चोंच अधिकतर ऊपर पहुंच जाती है और हमारा जो ऊपर का हिस्सा होता है वो नीचे आता है, लेकिन हमें यहाँ पे सीधा वाला हार्ट बनाना है। तो ये हमारा राउंड में गला हो गया है। ये हमारी जो गला है करीबन साढ़े चार इंच लंबाई है इसकी, और इसके नीचे हमने हम बीचों बीच जो है निशान लगा लिया है जिससे कि हमें पता रहे कि ये हमारा बीच का हिस्सा है। अब हम यहाँ पे एक हार्ट का शेप देंगे इस तरह से। जो हमारी टैटून है इसको फोल्ड कर लेंगे एक बार और हार्ट का इसमें हम शेप देंगे। तो ये हमारा डबल हो गया है। अब हम इसको करीबन ऊपर से आधा या पौना इंच के करीब ऊपर की साइड से काटेंगे। चाहे तो आप इसको डबल निशान लगा के काट सकते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हो गया है। अब हम इसकी दोबारा से कटिंग करेंगे जहाँ पे हमारा निशान है। थोड़ा यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, मेरा हाथ जो ना पता नहीं चलता है कैमरा कहाँ पे है, तो हो जाता है कभी-कभी। तो यहाँ पे हम इसका कट कर लेंगे। कट करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो बीच का हिस्सा है और ये हमारा हार्ट बन के आ चुका है पूरा, जो हमें बनाना है सूट में। तो अब हम फैब्रिक लेंगे अपना, इसके ऊपर हम इसको रखेंगे और इस पर हम इसको सिलाई लगा लेंगे। अगर आप चिपकाना चाहते हैं तो आप प्रेसिंग से इसको चिपका सकते हैं। चिपकाने के बाद और अच्छी फिनिशिंग आएगी, क्योंकि अगर आप शुरू में सिल रहे हैं तो इतना अच्छा फिनिशिंग नहीं आती है। तो आप इसको आयरन से चिपका लीजिए, यानी कि प्रेस से इस पर प्रेस कर लीजिए, जिससे कि ये चिपक जाए कपड़े पे। और फिर हम इसको थोड़ा, जैसे मैंने उसमें बताया था, थोड़ा सा हम कपड़ा एक्स्ट्रा लेके कट करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ से ये कपड़ा फोल्ड करना है अंदर की साइड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा कट चुका है और अब हम इसको फोल्ड करके इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। आपको बिल्कुल ऐसे ही करना है, बिल्कुल इजी तरीका है ये, बहुत ही आसान तरीका है इसको बनाने का। आप इसमें हार्ड नहीं और कोई भी शेप दे सकते हैं, ये नहीं कि हमें हार्ड शेप ही देना है, और शेप भी दे सकते हैं। जैसे पान वाली शेप आती है, तिकोनी शेप आती है, एक बर्फ़ी वाली शेप होती है, एक लंबे कट में होती है, कोई सा भी शेप दे दीजिए। जैसे जैसे मैं नेक बनाती रहूँगी मैं आपको दिखाती रहूँगी नए नए डिज़ाइन के। तो यहाँ पे आज हम हार्ट बनाना बता रहे हैं आपको। आप एक हार्ट भी बना सकते हैं इसमें, इनके एक दिल भी बना सकते हैं या दो या तीन भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे अभी हमारा जो है ये हमारा तैयार हो गया है। अब हमें अपने जो हमने नेक को बनाया था, जो हमने कुर्ते पे पीछे बैक पे, अब हम उसको रखेंगे। रखना हमें सीधी तरफ ही है, लेकिन जिस जब हम इसको पलटेंगे तो ये हमारा अंदर वाली साइड यानी कि उल्टी वाली साइड चला जाएगा। अब देखिए हमने बीचों बीच निशान इसीलिए लगाया था जिससे जिससे कि हमारा पता चल जाए कि हमें ये कहाँ पे रखना है। अब हम बीच में इसमें एक कट लगाएंगे। उससे पहले हम इसको चारों तरफ, जैसे हमने ऊपर नेक पे बराबर में सिलाई लगाई थी, बिल्कुल जस्ट जो हमारी टेट्रोन बुकरम जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसके बराबर में ही सिलाई लगानी है, उसके ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए बिल्कुल भी। ऐसे ही बिल्कुल बराबर में सिलाई लगाते हुए चले जाएंगे। और फिनिशिंग मतलब पूरी फिनिशिंग जो है वो सिलाई में ही है। आप सिलाई जितने अच्छे से लगाएंगे उतने अच्छे से आपका जो नेक है ना वो बन के आएगा। तो सिलाई बिल्कुल बहुत ही आराम से लगाएं, धीरे धीरे लगाएं। अगर आपको लग रहा है कि मैं जल्दी दिखा रही हूँ और हमसे बहुत देर में हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे लगाइए, बहुत आसानी से लगा सकते हैं।
लेकिन बस फिनिशिंग होनी चाहिए, फिनिशिंग ही सबसे ज़्यादा मेन है। जब तक आपकी सिलाई में फिनिशिंग नहीं आएगी, यानी कि आपकी सिलाई बिल्कुल इक्वल नहीं आएगी, सीधी नहीं आएगी, तब तक आपके जो कोई सा भी डिज़ाइन है वो अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पे अभी हमारा जो सिलाई का प्रोसेसर हो गया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें छोटा सा कट लगा लेंगे बीच में, जिससे कि हमारी कैंची इसमें लग जाए। अब हम इसको थोड़ा सा सिलाई से आगे, थोड़ा सा आगे आगे करके कट कर लेंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं इस तरह से हम कट कर लेंगे। और कट करने के बाद फिर हम इसमें ऐसे ही करेंगे, हमें छोटे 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 कट लगाने हैं जिससे कि हमारा जो गले है ना इसकी अच्छे से फिनिशिंग आए। फिर सिलाई के पास हमें कट लगाने हैं, सिलाई नहीं कटनी चाहिए, बिल्कुल सिलाई के जस्ट बराबर तक कट लगाने हैं। छोटे छोटे कट लगाइए। जहाँ पे ज़्यादा मोड़ या घुमाव आती हैं वहाँ पे ज़्यादा कट लगाने चाहिए, क्योंकि हमारा जो फैब्रिक है ना वो सीधा नहीं हो पाता है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको फोल्ड कर देना है, यानी कि हमें इसको घुमा देना है। और घुमाने के बाद फिर हमारा जो नेक है ना वो बनकर आएगा। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन निकलेगा हमारा जो गला है जो हमने हार्ट बनाया है। यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए इस तरह से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। और यहाँ पे हम, आप चाहे तो मशीन से सिलाई भी लगा सकते हैं या आप सुई से तुरपन कर सकते हैं। वैसे तुरपन ज़्यादा अच्छी लगती है इन पे। अगर आप चाहे तो इसके ऊपर लेस भी लगा सकते हैं, बट मुझे नहीं लगवानी है क्योंकि जिनका ये सूट है उन्होंने लगवाने से मना किया है, सिंपल बनाना है। इस तरह से आप कोई भी शेप देख के किसी भी तरह का डिज़ाइन बना सकते हैं। अगर आपको कोई नया डिज़ाइन चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं उसमें आपको दिखा दूँगी। तो इसी के साथ अभी हम लेते हैं विदा, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।